हेलो एवरीवन तो अगर आप भी भिंडी की सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं ना और कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आज हम भिंडी, आलू और प्याज की एक चटपटी दही वाली सब्ज़ी बनाएँगे जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी और सिंपल भी बहुत है। तो यहाँ लेना है भिंडी, आलू और प्याज इस तरह से कट करना है और एक कढ़ाई में तेल गर्म कर लेते हैं और अब ये तीनों चीज़ों को ना फ्राई कर लेना है जब तक कि आलू पक नहीं जाती और भिंडी का कलर नहीं चेंज होता और प्याज का कलर, तब तक इनको पकने देना है। तो इस तरह से पलट पलट के ना पकने देंगे। इतना ऑयल पर्याप्त है। अगर आप ज़्यादा तेल पसंद करते हो ना तो आप थोड़ा सा और तेल ऐड कर सकते हैं, बट इतना मेरे लिए पर्याप्त है और इसमें अच्छे से भुन भी जाएगा। और अब ना इनको एक साइड पकने देते हैं। यही मैंने बारीक कटी हुई प्याज ली है और लहसुन अदरक का पेस्ट भी बना लिया है। तो यही अब एक बड़ा सा बोल लेते हैं और इसमें मैंने ये दही लिया है लगभग चार चम्मच। और अब ना कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ हल्दी पाउडर, साथ ही दो चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसी में ना एक चम्मच रेगुलर सब्जी मसाला ऐड करते हैं, काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, और ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और पतला सा घोल बना लेना है, मतलब पतला सा पेस्ट बना लेना है। ये देखिए पेस्ट बना के रेडी कर लिया। और ये ना इधर भिंडी और आलू वगैरह भी पक गए हैं, फ्राई हो गई हैं अच्छे से। तो अब इनको ना पलट लेते हैं एक अलग बर्तन में। अब ना आगे की प्रोसेस में बहुत कम टाइम लगेगा क्योंकि ये सारी चीज़ें पक जाती है ना, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। अब एक कढ़ाई लेते हैं, कढ़ाई में एक बार फिर से तेल गर्म करेंगे दो बड़े चम्मच, और जैसे ही गर्म हो जाएगा ना इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे और यही ना थोड़ा सा हींग भी ऐड कर देते हैं। साथ ही अब बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज को ना कलर चेंज होने तक पकने देंगे। तो इस तरह से बीच बीच में चलाते जाएंगे और प्याज को पहले हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, फिर बाकी की चीज़ें इसमें ऐड करके उनको भी पकाएंगे। तो जैसे ही प्याज का कलर इस तरह से हो जाता है ना, ये देखिए, तो यही ना ये लहसुन अदरक का जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसको भी ऐड कर देते हैं और अब सारी चीज़ों को पका सकते हैं। तो इस तरह से इसको पका लेते हैं। आप, आप चाहो ना तो पहले भी लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। और यही ना इस तरह से कट करके मैंने बड़ी बड़ी सी इस तरह हरी मिर्च ऐड कर दी है, एक की दो हिस्सा करके। और अब इनको बीच बीच में इसी तरह से पकाते जाएंगे और प्याज को ना अच्छे से पका लेना है। और जैसे इस तरह से पक जाएगा ना तो ये जो हमने घोल बना के रखा था ना मसाले का, इसको भी ऐड कर देते हैं। यहीं थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अब इनको भी अच्छे से पकने देंगे। आप चाहो तो टमाटर की प्योरी भी ऐड कर सकते हो या टमाटर को स्किप भी कर सकते हैं। और मैं अभी लास्ट में टमाटर ऐड करूँगी, बट पीस के नहीं, खड़े खड़े टमाटर जैसे कि देखने में अच्छा लगता है। और अब ना जैसे ही सब्जी के मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो अब हम ये bhindi aloo pyaz भी ऐड कर देंगे, इसको मिक्स कर लेते हैं।
और मिक्स करने के बाद ना यहाँ पानी ऐड कर देंगे, जिस तरह से आपको ग्रेवी रखना है उसी हिसाब से। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे और यहीं थोड़ा सा हम गरम मसाला भी ऐड कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ मैंने टमाटर ऐड कर दिया, इस तरह से खड़े मतलब एक के चार हिस्से करके इस तरह से टमाटर ऐड कर दिया है। और अब इसको ना पकने देंगे, तो मैं यहाँ कवर कर देती हूँ और लगभग दस मिनट पकने देते हैं। और ये देखिए दस मिनट बाद ना ये सब्ज़ी चेक कर लीजिए और ये हमारी फटाफट दही वाली सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। तो अब चलते हैं गर्मा गर्म इसे रोटी, चावल या चपाती के साथ सर्व करेंगे। उससे पहले बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करते हैं और अब इसको मिक्स करके सर्व करते हैं। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा, कुछ नया है और ये सबको बहुत पसंद आएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। अगर पसंद आया हो ना तो लाइक करें और भी लोगों के साथ शेयर करें। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching friends video.